इस क्वेश्चन में हमें इन दोनों में से एक सिंबल यहाँ फिल इन द ब्लैंक्स में डालना है। इस वाले सिंबल का मतलब होता है इज़ अ सबसेट। अगर मैं इसमें डैश मार दूँ, इसका मतलब होगा इज़ नॉट अ सबसेट. यहाँ पे हमें पता लगाना है यानी बी मेरा सबसेट ऑफ सी होगा या नहीं। अगर मेरा बी सबसेट ऑफ सी होगा, इसका मतलब हर एक एलिमेंट ऑफ बी मेरा सी के अंदर होगा। मेरे बी के एलिमेंट्स हैं वन फाइव नाइन। मैं नोटिस करूँ वन भी सी के अंदर है, फाइव भी सी के अंदर है और नाइन भी सी के अंदर है। इसका मतलब हर एक एलिमेंट ऑफ बी मेरा सी के अंदर है, यानी मेरा बी सबसेट है सी का, और सबसेट के लिए मैं ये वाला सिंबल यूज़ करता हूँ, तो ये मेरा कुछ ऐसा आ जाएगा।